नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. आज हम सीखेंगे एक ऐसा प्राणायाम जो हर समस्या में लाभकारी है और जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जिसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि गर्मियों में नहीं कर सकते या सर्दियों में नहीं कर सकते या इस समस्या में नहीं कर सकते, इस समस्या में नहीं कर सकते। सभी लोग इसका नियमित अभ्यास करके अपने मन को शांत रख सकते हैं, रक्त के संचार को बेहतर कर सकते हैं, हाइपरटेंशन की समस्या से दूर रह सकते हैं, बौद्धिक क्षमताओं को बढ़ा सकते हैं, चेहरे को खूबसूरत बना सकते हैं, बालों को लंबा घना बना सकते हैं, बाल झड़ने की समस्या से बच सकते हैं, अनिद्रा की स्थिति से बच सकते हैं, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, टेंशन, डिप्रेशन तक के पेशेंट्स के लिए रामबाण का कार्य करता है एक प्राणायाम और इतने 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 लाभ। आप अगर इसका नियमित अभ्यास करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में एक बहुत बड़ा सकारात्मक बदलाव आएगा। हम बात कर रहे हैं भ्रामरी प्राणायाम की, पर ये ध्यान रखिए, हम एक बार विदेश में थे, हमारी शिविर चल रहा था और शिविर में जैसे हमने कहा भ्रामरी प्राणायाम, तो एक विद्यार्थी ने तुरंत कहा, oh so we are learning bee breathing. तो हमने कहा no, it's not bee breathing, it's bumble bee breathing. जिसने भंवरे को देखा है वो ही भ्रमर गुंजन कर सकता है। जो प्रकृति के साथ समय नहीं बिताया, जिसने, जो गैजेट्स में घुसा हुआ है, जिसे पता ही नहीं भंवरा कैसी आवाज़ करता है, वो तो फिर इसे मक्खी जैसी आवाज़ ही समझेगा और बी ब्रीदिंग ही कहेगा। हमारे मोक्षायतन योग संस्थान में समय समय पर अनेकानेक वर्कशॉप्स, अनेकानेक कोर्सेज होते हैं और उन कोर्सेज में रूपांतरण हो जाता है लोगों का, यानी ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। हम जो अभी तक बीमारियों के धरातल पर जी रहे थे, हम स्वस्थ जीवन जीने लगते हैं। हम जो दुख के धरातल पर जी रहे थे, सुखी जीवन जीने लगते हैं। और अब तो life is become very convenient, तो वो सब कोर्सेज ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं और ऑनलाइन भी लोग उन कोर्सेज को कर रहे हैं। तो ये बहुत बहुत आवश्यक है कि आप सही गाइडेंस लें, सही योगाभ्यास सीखें और सही अभ्यास भी करें। भ्रामरी प्राणायाम के लिए हम क्रॉस लेग्ड पोजीशन में बैठते हैं। पहली उंगली से अपने कानों को बंद कर लेते हैं। नाक से गहरा सांस लेना, नाक से ही सांस छोड़ना, पर सांस छोड़ते समय भंवरे जैसी आवाज़ क्रिएट करना, भ्रमर गुंजन करना।
कानों को खोल देंगे, शरीर को ढीला छोड़ देंगे। थोड़ी देर इस स्थिति में रुकना, आँख खोलने की कोई जल्दी नहीं करेंगे, धीरे धीरे से आंखों को खोल देंगे। भ्रामरी प्राणायाम का नियमित अभ्यास करें, पाँच से दस बार तक इसे रिपीट करें। अति सर्वत्र वर्जयेत, excess of everything is wrong. हमने देखा कुछ लोग भ्रामरी शुरू किया तो दिन भर भ्रामरी कर रहे हैं, दिन भर साउंड ऑफ हमिंग ही क्रिएट कर रहे हैं। ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर किसी चीज़ के पॉजिटिव इफेक्ट्स होते हैं तो उसके नेगेटिव इफेक्ट्स भी होते हैं। और इसीलिए कहा गया गुरुपदिष्ट मार्गेण योग में समभ्यसेत, गुरु के प्रत्यक्ष मार्गदर्शन में ही योग की साधना की जानी चाहिए, योग को सीखना चाहिए। आप भी देखा देखी साधे योग, छीजे काया बाढ़े रोग नहीं करेंगे। हम इस कार्यक्रम के माध्यम से जितना दिखाते हैं, जितना बताते हैं, उतना ही अभ्यास करें या फिर हमारे कोर्सेज ज्वाइन करें, लेकिन सही सीखें, सही अभ्यास करें और सही अभ्यास करके सही रूप से सही स्वास्थ्य पाएं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.